सबसे पहले मैं भारत देश के कोने कोने में रहने वाले किसान भाइयों को तहे दिल से नमस्कार करता हूं, जोहार करता हूं और उनके मेहनत को मैं लाख लाख सैल्यूट करता हूं, क्योंकि वो अपने मेहनत से, ठीक है, पूरे देश को पाल रहे हैं, ठीक है, और इस बात को सरकार जान रही है, भली भांति जान रही है, ठीक है। अगर किसान मेहनत करना बंद कर देना तो देश में अकाल आ जाएगा, ठीक है। इस बात को समझिए, ये गवर्नमेंट भी समझ समझती है, इसको जानती भी है, ठीक है ना। देखिए, pm kisaan का 18वीं किस्त का पैसा जिन भी किसान भाइयों को मिल गया है, वे 19वीं किस्त का पैसा कब डलेगी इसका इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है। और करे भी क्यों नहीं, क्योंकि उनका हक बनता है, ठीक है। तो pm kisaan का 19वां किस्त कब मिलेगा, ठीक है, इसके बारे में भी आज हम लोग इस वीडियो में चर्चा करेंगे, बात करेंगे, ठीक है। देखिए, प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना जो कि pm kisaan yojana के नाम से भी प्रसिद्ध है, फेमस है, ठीक है, भारत सरकार द्वारा शुरू की गई एक योजना है जिसका लक्ष्य है सभी छोटे और सीमांत किसानों को, ठीक है, हर साल एवरी ईयर छः हज़ार रुपया तक की न्यूनतम आय सहायता प्रदान करना है, ठीक है। मैं सरकार से रिक्वेस्ट करूंगा कि जो pm kisaan का जो किस्त मिलता है किसान भाइयों को, ठीक है, छः हज़ार रुपया सालाना जो मिलता है, ठीक है ना, वो बहुत ही कम है, ठीक है। तो मैं सरकार से रिक्वेस्ट करूंगा कि कम से कम इस किस्त को बढ़ाकर बारह हज़ार किया जाए, ठीक है। इसलिए किया जाए क्योंकि किसान भाई जो हमारे किसान भाई है, ठीक है, बहुत अधिक मेहनत करते हैं और उनका जो पूंजी होता होगा, ठीक है, जो कैपिटल लगता है, ठीक है, कृषि कार्य करने में ये बहुत ज़्यादा लगता है, ठीक है। तो उसके हिसाब से कम से कम बारह हज़ार होना चाहिए, ठीक है, उनका हक बनता है, है ना। तो पहला किस्त कम से कम चार हज़ार मिलना चाहिए, ठीक है। दूसरा किस्त मिलना चाहिए चार हज़ार रुपया, ठीक है, और तीसरा किस्त मिलना चाहिए चार हज़ार रुपया। तो सालाना कम से कम छः हज़ार से बढ़ाकर बारह हज़ार करना चाहिए और ये हमारे किसान भाइयों के लिए बहुत अच्छा होगा, ठीक है ना। सरकार इस बात को संज्ञान में ले और उसे शुरू कर दे। देखिए, pm kisaan yojana का मुख्य उद्देश्य क्या है, मुख्य लक्ष्य क्या है। कृषि भारतीय अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है और किसान जो है ना, समाज के प्रमुख वर्गों में से एक आता है। और हम लोग अच्छी तरह जानते हैं कि देश में शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों के बीच बहुत अधिक आर्थिक असमानता है। इसके वजह से कृषक समुदाय अक्सर वित्तीय समस्या से जूझते रहे हैं और यह समस्या, ये जो प्रॉब्लम है, स्वतंत्रता के बाद से भारत की आबादी के यानी किसानों की आबादी के एक बड़े हिस्से को परेशान करते आ रही है। अब हम बात करते हैं वैसे किसान भाई लोग, ठीक है, जिनका 18वीं किस्त का पैसा आ चुका है और वे लोग 19वीं किस्त का राह देख रहे हैं, इंतज़ार कर रहे हैं, ठीक है। तो ध्यान समझिएगा, ठीक है। सोलहवां किस्त का पैसा कब आया था? 28 फरवरी को आया था, ठीक है, ध्यान समझिए, ठीक है।
और सत्रहवां किस्त का पैसा कब पहुंचा था? जून में आया, ठीक है। तो फरवरी और जून के बीच में कितना डिफरेंस है? चार महीने का डिफरेंस है, ठीक है, अंतर है। और सत्रहवां किस्त में 9.3 करोड़ किसान भाइयों के खाते में लगभग बीस हज़ार करोड़ रुपया डीबीटी के माध्यम से पैसा सीधे हमारे किसान भाइयों के खाते में डाला गया था। और अगर हम बात करें कि अट्ठारहवां किस्त कब पहुंचा, तो ये पहुंचा हम लोग का फाइव अक्टूबर को, ठीक है, फाइव अक्टूबर को पैसा मिल गया था। तो कितना डिफरेंस यहाँ रह गया? चार महीने का। तो उन्नीसवां किस्त कब पहुंचेगा? देखिए उन्नीसवां किस्त पहुंचेगा चाहे तो जनवरी चाहे तो फरवरी, ठीक है, ये दो महीना आपका एक्सपेक्टेड है, अनुमानित डेट है, ठीक है ना। चाहे तो मिलेगा जनवरी में या फरवरी में, यानी नए साल के जनवरी में या फरवरी में कंफर्म है उन्नीसवां किस्त का पैसा आ जाएगा आपके खाते में, ठीक है ना। इससे पहले अगर अगर डेट आपका ऑफिशियल डेट जारी होता है तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा पहले, ठीक है, किस दिन जारी होगा, तो आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं करना है किसान भाई, ठीक है ना। और सबसे इंटरेस्टिंग बात कि इस अट्ठारहवीं किस्त में जो जारी हुआ था पाँच अक्टूबर 2024 को, उसमें क्या हुआ है, जो राशि है, ठीक है, तीन पॉइंट पैंतालीस करोड़ रुपया बढ़ा है, इजाफा हुआ है। इसका मतलब साफ है कि हमारे किसान भाई, ठीक है, काफ़ी एक्टिव हैं और वे लोग अपना रजिस्ट्रेशन की संख्या बढ़ा रहे हैं, ठीक है, यानी किसान भाई की संख्या बढ़ रही है। pm kisaan का जो रजिस्ट्रेशन होता है ना, ठीक है, पंजीकरण बोलते हैं उसको, ठीक है, उनमें उनकी संख्या बढ़ रही है और बढ़ना और भी बढ़ेगा, ठीक है, ये बहुत अच्छी बात है। और मैं उम्मीद करता हूँ कि उन्नीसवां किस्त जब जारी होगा तो ये जो राशि है, ठीक है, और ज़्यादा बढ़ेगी, ठीक है। और ये साफ बताता है कि हमारे किसान भाई काफ़ी जागरूक हो रहे हैं और वे लोग जो योजना है सरकार की, ठीक है, उस तरफ आ रहे हैं और वे लोग भी अपना रजिस्ट्रेशन, अपना पंजीकरण करवा रहे हैं, ठीक है। और ये होना भी चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमारे किसान भाई बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं और उनको ये बेनिफिट मिलना ही चाहिए।